सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात NEET PHYSICS के जो PYQs हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, उनकी कर रहे थे, जिसके तहत हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन चैप्टर से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं विगत 35 इयर्स में, उनके सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, तो उसी कड़ी में ये अगला क्वेश्चन है, तो पेशे खिदमत है अगला क्वेश्चन, इसको तैयार करिए। और इसके पहले के क्वेश्चंस हम अपलोड कर चुके हैं, आपको इसी प्लेलिस्ट में जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के नाम से होगी इसमें मिल जाएंगे। तो पेशे खिदमत है नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए अगला क्वेश्चन, ये NEET 2017 का क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, तब तक आप पिक्चर देखिए, एंजॉय करिए क्वेश्चन को। क्वेश्चन कह रहा है कि लॉन्ग नहीं सॉरी द मैग्नेटिक, ये कौन सा क्वेश्चन 26 है ना, हाँ ठीक है, सॉरी ये 2018 का है, हम गलत लिख गए, 2018 का है। चलिए इसमें प्लस वन और कर दीजिए, काहे को कटिंग करें, बराबर 2018 है ना, ये ठीक, अब सही है ना। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, <clears throat> the magnetic potential energy stored in a certain inductor is 25 millijoule. हम जानते हैं किसी भी inductor को, किसी कॉइल को जब हम करंट देते हैं तो वो कॉइल क्या करती है, उस करंट को अपोज करती है। अपोज करने का तरीका होता है कुछ कार्य करना पड़ेगा। अगर हम कोई आप पे एक्शन करें और आप उसको अपोज करें तो आपको कुछ कार्य करना पड़ेगा ना, वो कार्य उसकी एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होता है। ठीक है, तो वो एनर्जी है 25 मिलीजूल, है ना, ठीक। When the current on the inductor is 60 milliampere, और जब उसमें करंट 60 मिली एम्पियर फ्लो कराई जाती है तो the inductance inductor is of inductance, यानी आपको उस inductor का inductance निकालना है। पहले क्वेश्चन का मतलब तो समझ में आ ही गया होगा, आते हैं सामने। तो पहले तो बताना पड़ेगा कि भाई क्या क्या गिवन है। हमने किसी एक कॉइल ली, कॉइल में कुछ नहीं है, हमने उसको सर्किट से जोड़ दिया, जैसे करंट बनाया, जैसे करंट कॉइल में फ्लो होना शुरू हुई तो हम जानते हैं कॉइल उस फ्लो ऑफ करंट को अपोज करेगी, इंक्रीज ऑफ करंट को, भाई करंट को 60 एम्पियर करना है आपको तो एकदम से थोड़े 60 हो गई होगी। तो अपोज करने का तरीका होता है कि कॉइल एक अपोजिट मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है और उन करंट को रोकने के प्रयास करता है, इलेक्ट्रॉन्स को रोको, है, नहीं जाने देंगे, नालायक, रुक, ये रुक, इलेक्ट्रॉन हम तो जाएंगे, हमको चाचा ने भेजा है पोटेंशियल डिफरेंस ने, बैटरी ने, हम तो जाएंगे। तो वो रोकता है, रोकने के लिए उसको कुछ वर्क करना पड़ता है, वही वर्क एनर्जी है, वो दी है 25 मिली हेनरी, यानी कि एनर्जी U बराबर 25 मिली हेनरी गिवन है। चलिए U दिया है 25 मिली बोले तो टेन पावर माइनस थ्री हेनरी है ना, क्या लिख रहा हूँ भाई, जूल होता है, वो हेनरी रटा है ना inductor में।
और क्या दिया हुआ है, करंट दी है 60 मिली एम्पियर, आई दी है 60 into ten to power minus three ampere. अब चूंकि ये मैक्सिमम करंट हम पहुंचा रहे हैं, चाहे इसको आई नॉट कर दो चाहे आई लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो कहते हैं inductance, inductor is of inductance, L निकालना है। अब आपको फार्मूला याद होना चाहिए कि एनर्जी इन द inductor का फार्मूला क्या होता है। तो हमने पढ़ा है यू बराबर हाफ एल आई स्क्वायर, आपने आई नॉट स्क्वायर पढ़ा है तो आई नॉट कर दो, इसमें क्या दिक्कत है, जो भी करंट आप लिखोगे उसका स्क्वायर। तो आपको एल निकालना है, तो एल की वैल्यू क्या आएगी, आएगी two U upon I, I naught square. Two U की वैल्यू कितनी है, twenty five into ten to power minus three upon I naught square करेंगे तो sixty into sixty into ten to power minus six. अब इसको कैलकुलेट कर लो तो छः छः छत्तीस, देखो दो से काट दो तीन, तीस आएगा। ऐसा करते हैं ट्वेंटी फाइव अपान छत्तीस का अठारह अलग कर देते हैं, और टेन टू पावर माइनस थ्री ये है, और माइनस सिक्स ऊपर जाके प्लस सिक्स हो जाएगा, और ये दो जीरो और है प्लस का टू ऊपर जाके माइनस का टू हो जाएगा। तो आ गया twenty five upon eighteen into ten to power one, यानी कि दो सौ पचास बटे अठारह। अब दो सौ पचास बटे अठारह कर लो, जो भी इसकी वैल्यू आए, हम डायरेक्ट लिखे दे रहे हैं कि one thirteen point eight nine, thirteen point eight nine. इसको अगर करोगे 250 को 18 से भाग करोगे तो 2 से करोगे दो नौ अठारह, एक सौ पच्चीस आएगा। ए, देखो कैलकुलेशन बहुत फास्ट करने की कोशिश करिएगा, ये नहीं कि आपने आंसर देख लिया अच्छा टिक लगा दिया, आप अपने आप करिए, हमें थोड़ी एग्जाम देना है। तो 125 को 9 से भाग कर दो और देख लो। अब चूंकि 2 डिजिट तक लाना है या 3 डिजिट लाना है, जो भी उसमें वेरीफाई हो रहा हो, तो इसका 13.89 इज द करेक्ट आंसर, और इसका जो हम आंसर है उसका डी पार्ट इज करेक्ट। ठीक है, तो ये NEET 2017 का क्वेश्चन। ठीक, next in the next video, thank you.